दोस्तों, क्यों करते हैं पति लड़ाई झगड़ा? क्यों करते हैं पति अपनी पत्नी को इग्नोर? पति पत्नी के बीच रिश्ते में विश्वास बहुत महत्वपूर्ण है। दोस्तों, संदेह, शक, धोखा जैसे शब्द पति पत्नी के बीच झगड़े का कारण बनते हैं। बाहर काम करना, दूसरों के साथ मित्रता करना, एक दूसरे के बीच शक के बीज बोना, प्रत्येक बात के लिए अपने साथी पर संदेह करना मूर्खतापूर्ण है और यही सब पति पत्नी के बीच तनाव का कारण बन जाते हैं। दोस्तों, ऐसे घरों में आए दिन पति पत्नी का रिश्ता टूटने लगता है, बिखरने लगता है, पति पत्नी के रिश्ते के बीच में झगड़ा रहने लगता है। यह देखा गया है कि कई शादियां ज़्यादातर इसी मूर्खतापूर्ण स्वभाव के कारण तलाक के कगार तक पहुंच जाती हैं। दोस्तों, लेकिन आज हम बात करने वाले हैं उन महिलाओं के लिए, उन पत्नियों के लिए जिन्हें अपने ससुराल में अपने पति का, अपने ससुराल वालों का, सभी का अच्छे से साथ निभाने के साथ साथ, जिम्मेवारियां उठाने के साथ साथ भी वो मान सम्मान नहीं मिलता जो एक पत्नी अपने ससुराल में चाहती है। क्या कारण हो सकता है? कहीं उसके पति किसी पराई स्त्री को पसंद तो नहीं करते, कहीं उसके पति नशा तो नहीं करते, या फिर उसके पति उसे नापसंद करते हों जिसके चलते उनके रिश्ते के बीच में दरार आने लगी हो। दोस्तों, अगर आपको भी ऐसा लगता है कि आपके पति आपको धोखा दे रहे हैं, आप चाहती हैं अपने पति को वश में करना, अपना गुलाम बनाना, अपने सिवाय किसी की तरफ आंख उठाकर ना देखे, पूरी तरह से अपने पति को अपने काबू में रखना, तो दोस्तों आज इस वीडियो में आप जान सकते हैं कि ऐसा वशीकरण टोटका मंत्र जिसका प्रयोग कर आप अपने पति को पूरी तरह अपनी मुट्ठी में कर सकती हैं। तो चलिए दोस्तों, आपका ज़्यादा वक्त ना लेते हुए हम आपको बताते हैं पति को वश में करने के लिए आपको किस मंत्र का जाप करना होगा, किस टोटके का प्रयोग करना होगा जिससे आप अपने पति को पूरी तरह अपने काबू में कर सकती हैं। दोस्तों, हर महिला चाहती है मेरा पति सिर्फ मेरा हो, हर महिला चाहती है मेरा पति मेरे काबू में रहे। दोस्तों, इसके लिए आपको क्या करना होगा, आपको शनिवार की अर्धरात्रि को एकांत स्थान पर बैठकर अपने सामने किसी ऊंचे स्थान पर अपने पति की फोटो को रखना होगा। और दोस्तों, उसके बाद उस फोटो के आगे आपको एक काले कपड़े के अंदर एक मुट्ठी चावल की रखनी होगी और एक मुट्ठी ही पीली सरसों की आपको रखनी होगी। दोस्तों, उसके बाद आपको क्या करना होगा, अपने पति की फोटो की आंखों में आंखें डालकर आपको एक मंत्र का 101 बार जाप करना होगा। दोस्तों, मंत्र होगा ओम क्लीम च फट कुरु कुरु वशमान्यो स्वाहा। दोस्तों, इस मंत्र का 101 बार जाप कर अपने रिश्ते को मधुर बनाने की कामना करनी होगी। दोस्तों, उसके बाद आपको क्या करना होगा, इस सभी सामग्री को लपेटकर अपने पति के सिरहाने रख दें और अगले दिन सुबह 5 बजे से पहले इस सभी सामग्री को उठाकर बहते पानी में प्रभावित कर दें। सिर्फ इतना करने मात्र से ही जो पति आपकी एक नहीं सुनता था, जो पति आपके काबू में नहीं था, जो पति आपको मारता था, पीटता था, दोस्तों वही पति पूरी तरह से सुधर जाएगा, वही पति आपका गुलाम बन जाएगा और कभी भी आपकी तरफ आंख उठाकर किसी गलत नज़र से नहीं देखेगा, ना ही आपके साथ मारपीट कर पाएगा। दोस्तों, अगर आप चाहती हैं पति पत्नी के बीच प्यार बना रहे, रिश्ता मधुर बना रहे, तो आप इस टोटके का एक बार प्रयोग कीजिए। अन्य किसी जानकारी के लिए वीडियो में दिए नंबर पर आप कॉल करके संपर्क कर सकते हैं। वीडियो पसंद आए लाइक करें, शेयर करें।